जिसे दिल में बसाया था मुझे उसने दगा दी है मिटा की हसरते दिल इस तरह नाकाम कर डाला टलब ताही रह गया उमर भर ऐसी दगा दी है मुझे उस बेवफा ने प्यार में बदिनाम कर डाला गॉल्डन आई पेश करते हैं एक ताजा तरीन वाकया जिसका उनवान है मुझे गरीब की फनकार हैं मुझमिल तजमिल सावरी और कलाम लिखा है हिंदुस्तान के अजीम शायर है जनाब फईम शाज अमरोहीवी ने मौशिकी से सवारा है जनाब महमूत खान साहब ने लिजे सामाई समा थुमाई एक ताजा तरीन वाकया जिसका उनवान है एशाद शम्मा बुझ गई उसके नसीब की रुस्वा हुई है कैसे मुहबत खरीब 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 की मैं आपको सुनाता हूं ओ, मेरे महरबा, खमखेज एक बेवफा नड़की की दास ता, ओ, एक रईस जाती थी, चेहरा हसीन था, खुद पर वो नाज करती थी, खुद पर यकीन था, एक रोज वो बाजार में पहुँची जो बेखतर, आया वहां हसीन सा नड़का उसे नजर, बल गिस्सा जब के देखी उससे नजर मिली, आशिक वो उस पे हो गई दिल की कली खिली, जो के बहुत हसीन था, लेकिन गरीब था, खुशियों के दूर दूर था, गम के परीब था, महनत से ऐसे करता था ताजिर की नौपुरी, मजलूम जैसे करता है जाबिर की नौपुरी आता था वो बाजार में बस इतने काम को, सुभा को रोज आता था, जाता था शाम को, जो वालिदा थी उसकी वो रहती थी मर्ज में, खोई कमी न छोड़ी थी बेटे ने फर्ज में माबाप की वो पेर भी करता था सुभाशा माबाप की वो पेर भी करता था सुभाशा उसकी जुबापे रहता था हर दम खुदा का नाम माबाप की वो पेर शाम के वो पेर आप शाम को, भी करता था सुभाशा मिली दिल में मचीती लड़की के चाहत की खलवली वारणी ही आगे लड़की ने उससे किया कलाम मुझे को और बताई ये जल्दी से अपना नाम सुनकर ये बात देखिए लड़का वो डर गया वोला वो मेरे नाम से क्या काम पड़ गया नड़की ये बोली आपसे मिलकर हुई खुशी मैं चाहती हूँ आपसे हो जाए दोस्ती एहवाल कुछ सुनाईए अपने खयाल का मुझे को जवाब चाहिए मेरे सवाल का उसको जवाब ये दिया सुन ले ऐ माहरू मुझे से हो दोस्ती ना करो ऐसी आरजू मैं एक वरीब जादा हूँ बेहद असीर हूँ तुम हो अमीर जादी तो मैं एक फकीर हूँ जब ये सुना तो लड़की को हैरत हुई बड़ी संजीतगी के साथ वो घर अपने चल पड़ी आया जो वक्त शाब तो लड़का वो घर गया आया जो वक्त शाब तो लड़का वो घर गया आया जो वक्त शाब तो लड़का वो घर गया आया जो वक्त शाब तो लड़का वो घर गया उल्फत का तीर उसके भी दिल में उतर गया वक्त का तीर उसके भी दिल में उतर गया वक्त का तीर उसके भी दिल में उतर गया वक्त शाब शाब तो जो वक्त शाब तो रहा वो रात भरी रही युही नजरों के सामने आशिक बना दिया उसे उसके कलाम ने सुबहा को वो गरीब जो पहुँचा बजार में दिल उसका बेकरार था इस इंतिजार में आएगी जब वो सामने दीदार पाऊंगा जो मेरे दिल का हाल है उसको सुनाऊंगा इस कश्मा कश्मे देखिये तो पहर हो गया आई न जब वो सामने दिल उसका रो गया आँखों से अशर बैते थे बेताब था जिगर आया कभी वो चांद सा चेहरा उसे नजर पीदार यार पाया तो दिल शाद हो गया हुर्पत के घम में कैद था आजाद हो गया आई घरीब लड़के के वोरण वो तेज़ गाम आकर रई सिजादी ने उसको किया सलाम खुश हो के उसने पेश की फिर अपनी आरुजू ना काम यूँ ना कीजिए इस दिल की जुस्त जूद मैं हो गई हूँ आपकी उल्फत में मुद्दा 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 तुम भी खुबूल कीजिए अब इसका फैसला तुम भी खुबूल कीजिए अब इसका फैसला तुम भी खुबूल कीजिए अब इसका फैसला तुम भी खुबूल इसका फैसला उसका हुसीनी चेहरा निगाहों में भर लिया जब होश में वो आई तो कहने लगा घरीब माना में एक घरीब हूं और तुम हो खुश नसीब वालिद भी तो है देखी है तज्जार आप का मैं तो किसर हूँ सोचलो नादार बाप का लड़की ये बोली किसलिए करते हो ऐसी बात अब को तुम्हारे दम से है रोशन मेरी हयात तुमको मेरी वफा के अगर एतिवार है इजहार इश्क कीजिए दिल बेकरार है लड़के ने खुद को उसका तलबगार कर लिया खुश होंके फिर तो प्यार का इजहार कर लिया उछ ऐसे दोनों प्यार में मश्गूल हो गए गाटे भी उनकी राहों के अब फूल हो गए पुछ दिन ही चल सका ये मुहाबत का सिलसिला पुछ दिन ही चल सका ये मुहाबत का सिलसिला फिर उस रईस जादी को शेहजादा मिल गया फिर उस रईस जादी को शेहजादा मिल गया फिर उस रईस जादी को शेहजादा मिल करा फिर उस ही रईस जादी को शेहजादा मिल चुछ आए आया था वो तो शहर से लड़का अमीर था और मालो जर्बी देखिये उस पर कसीर था शौबिन वो कर रहा था बड़े जोर शोर से देखा रईस जादी ने जब उसको गोर से और नहीं उस हसीन के आया करीब तर बोला रईस जादी से कुछ तेरे सोच कर वो मुझ को दिवाना कर दिया तेरे जमाल ने दिल कैद कर लिया तेरी सुनफों के जाल ने ये सुनके लड़की खुश हुई इकरार कर लिया ठुकरा दिया घरीद को और प्यार कर लिया ओ दोनों ऐसे प्यार में फिर हो गए मगन दोनों के घर में शादी के होने लगे जतन जिस वक्त उस गरीब को इसका पता चला वो रंजो गम में हो गया कुछ ऐसा मुपतला जब दिल फे बेवफाई के खंजरी चल गए एक पले में गम की आग से अर्मानी चल गए जाहत में उसकी देखी ये हालत आजीब की जाहत में उसकी देखी ये हालत आजीब की रुस्वा हुई है कैसे मुहबत गरीब की रुस्वा हुई है कैसे मुहबत गरीब की बुस्वा हुई है कैसे मुहबत गरीब की ये हालत आजीब की जब दिल था उसका सुपू जब ना मिल सका तो यकब यकी कर लिया फिर उसने फैसला जब अश्क बन के खून नजर में उतर गया वोरनी ही उस रईस की बेटी के घर गया जाकर रईस जादी से कहने लगा वरीब जूटा था तेरा प्यार को आई थी क्यों करीब सितम किया क्यों अपनी बेवफाई का दिल में जख़प आई नरास बेवफा तुझको वफा मेरी तुझ पे भरोसा करने आई ती खता मेरी ये बात तु सुनके बोली वो गुस्से में फूल कर क्या बात कर रहे हो तुम आउकात बूल कर तुम चीज क्या हो और क्या हस्ती है तुमारी गौम के भवर में डूबती कश्ती है तुमारी तुम खुद बताओ मेरा तुमारा क्या मेले बेहत गरीब तुम हो ये किसमत का खेले मुझको ना ऐसे प्यार में मजबूर कीजिए मुझको ना ऐसे प्यार में मजबूर कीजिए चेहरे को मेरी नजरों से अब दूर कीजिए और नहीं उल्टे पाओं वो दीवाना घर चला रोता था चीकता था तड़पता था वर्मला मायूसियां मिली थी उसे बद हवास था जिस वक्त घर वो पुंचा तो चेहरा उगात था मादर की जब नजर पड़ी बेटे के हाल पर देता रहा जबाब वो मा के सवाल पर उमा बाब सुनके बाद ये शर्मिंदा हो गए जो जखमे दिल के भर गए फिर जिन्दा हो गए वो बावफा था इसलिए नाकाम हो गया एक बेवफा के प्यार में बद नाम हो गया पागल हुआ वो इश्क में रुसवाईयां मिली यूँ जिन्दगी की राह में तनहाईयां मिली जिस दिन हुआ रईस की बेटी का फिर निकाः खुशियां लुटी गरीब की गम की मिली पना फिर उसकी जिन्दगी बड़ी बेनूर हो गई चारों तरफ ये बात भी मश्यूर हो गई पुलहन बनी है शाद को अपने हभीब की पुलहन बनी है शाद को अपने हभीब की रस्वा होई है कैसे मुखबत गरीब की रस्वा होई है कैसे मुखबत गरीब की कि नहां पर गरीब की